स्वागत है आप सभी का, आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। सभी मित्रों को सुप्रभात, very good morning to all of you. उनहत्तर हज़ार भर्ती में कोर्ट की कई महत्वपूर्ण अपडेट है और कई महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करनी है। जो कल के दिन में कई प्रमुख घटनाएँ घटी हैं आपके कोर्टों में, चाहे हाई कोर्ट हो, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे मीडिया हाउसेज हों, सब पर बहुत गंभीर गंभीर घटनाएँ घटी हैं। हालाँकि इन सारी अपडेट को मैंने कम्युनिटी में आपको पोस्ट करके सूचनाएँ प्रदान की हैं, लेकिन उन सभी का एक चर्चा और क्या-क्या संभावनाएँ प्रकट की जा सकती हैं, उन सभी पर बातचीत करना अति आवश्यक है। सुप्रीम कोर्ट की सख्त टिप्पणी के बाद चौदह अधिकारियों को छुट्टी पर आ, बात की जा रही है और जो रिमेनिंग अधिकारी हैं, जो लंबित मामले जिनके विभाग में फंसे हुए हैं, उन पर भी प्रश्न चिन्ह है कि जितना जल्दी हो सके निस्तारण किया जा सके। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि अभी तक ये तेज़ी नहीं दिख रही थी, जब सुप्रीम कोर्ट की इतनी सख्त टिप्पणी देखने को मिली है। सुप्रीम कोर्ट का क्या था टिप्पणी, कल जो उत्तर कुंजी मामला था उस पर सुप्रीम कोर्ट ने एकदम स्पष्ट रुख अपनाते हुए बोला कि अब सबकी मंशा एक ही है, सिर्फ और सिर्फ केस करना, भर्ती फंसाना। एकदम सख्त टिप्पणी है और सुप्रीम कोर्ट ने एकदम स्पष्ट बोला कि हम डीबी के दिए गए आदेश पर कोई भी रुख, कोई भी प्रश्न चिन्ह और इस पर हम रोक नहीं लगा सकते हैं किसी भी तरीके से। आप वापस सीधा वापस जा सकते हैं हाई कोर्ट की तरफ। और इसमें बहुत स्पष्ट तरीके से उन्होंने इस बात पर अपनी मंशा व्यक्त की। अब साठ पैंसठ पर जो पास शिक्षा मित्र हैं उन्होंने IA दाखिल कर दिया सुप्रीम कोर्ट में। तो अब जो पूरा क्रियाकलाप ये सिर्फ और सिर्फ इसीलिए हुआ कि जो इनके विपक्षी जो नेता नपाड़ी हैं वो खुद साठ पैंसठ पर पास होकर काउंसलिंग प्रतिभाग करने पहुंच जाते हैं और चंदा चोरी करते हैं चालीस पैंतालीस के पक्ष में। भैया इतने तुम मजबूत थे और इतने मजबूती से पक्ष रख रहे थे तो खुद चालीस पैंतालीस के लिए क्यों नहीं रुक गए, साठ पैंसठ पर क्यों जाकर आ, अपना कह सकते हैं कि काउंसलिंग करवाने के लिए आतुर हो गए। तो अब सिर्फ और सिर्फ मुद्दा बचा है योग्य वर्सेस अयोग्य का। सीधी और स्पष्ट बात है, क्योंकि साठ पैंसठ पर जो आठ हज़ार अट्ठारह शिक्षा मित्र बंधु लोग हैं उनमें से कई लोगों ने मिलकर IA दाखिल कर दी है भर्ती प्रक्रिया को जल्द से जल्द संपन्न कराने की, क्योंकि उनको भी पता चल चुका है विपक्ष का एक ही मुद्दा है कि भर्ती को गुमराह करते करते खींचा जाए, कितना ज़्यादा हो सके खींचो, क्योंकि ये आखिरी मौका था हमारा और इसको खींच कर ले जाते हैं किसी तरीके से। दूसरी हमारी सरकार आए और सरकार ने हमसे वादा किया है कि जिस प्रकार से हमको एक कह सकते हैं ना कि एफिडेविट के तहत हमको जिस प्रकार से समायोजन किया गया था, फिर उसी तरीके से अब सही तरीके से हमारा समायोजन हो सके और इस इस सरकार के ऊपर प्रश्न चिन्ह तो लग ही रहा है और ज़्यादा लगे। तो ये मंशा पूरी तरीके से एकदम स्पष्ट है। और कल बहुत अच्छे से कई टिप्पणियाँ रखी गई, जैसे अमिताभ अग्निहोत्री जी का जो ऑनलाइन चैनल है उसमें बहुत अच्छे से मेहा रश्मि मैम ने, राधा राधा कांत ओझा जी ने, इसके अलावा अमिताभ जी ने बहुत अच्छे से ऐसी टिप्पणियाँ की और बहुत अच्छे अच्छे कदम उठाने की बात की गई। सुप्रीम कोर्ट के क्या क्या मायने हैं, हाई कोर्ट के क्या क्या मायने हैं और वो कितना उनका अधिकार क्षेत्र है, वो किसी पर परिसीमित नहीं है, सीमित नहीं, वो अपने तरीके से काम कर सकते हैं। और बहुत अच्छे से बात उन्होंने रखी। उन्होंने कई महत्वपूर्ण, मेहा रश्मि मैम ने तो कई महत्वपूर्ण पहलुओं पर चर्चा की, जैसे कि किसी भी परीक्षा में वो अभ्यर्थी जो असफल हो चुके हैं, फेलियर हो चुके हैं या फेल कह ले, तो वो फिर उस भर्ती परीक्षा पर प्रश्न चिन्ह नहीं उठा सकते हैं। ये बहुत अच्छा जजमेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट जजमेंट है। और कल महत्वपूर्ण आपकी सुनवाइयाँ थी, चाहे आप सुप्रीम कोर्ट की बात कर लें, चाहे आपके हाई कोर्ट की बात कर लें। सुप्रीम कोर्ट में तो उत्तर कुंजी मैटर को लेकर सुनवाई थी, हालाँकि दो दो केसेस थे उत्तर कुंजी वाले, एक आपके ऋषभ वाली थी और एक अमिता जी वाली थी, लेकिन ऋषभ वाली को डिटैक करा दिया गया। ये विपक्ष की तरफ से ही अपनी रणनीति है, इनका रणनीति चलती रहती है ना, और ख़ुद अपनी रणनीति के तहत काम कर नहीं पाते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात है, अगर इनकी रणनीति इतनी सही होती तो साठ पैंसठ पर पास जो शिक्षा मित्र हैं उन्होंने IA सुप्रीम कोर्ट में उनको दाखिल करना नहीं पड़ता। सबसे इंपॉर्टेंट बात है। और कल की डिबेट में मेहा रश्मि मैम ने बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से, हालाँकि उनको समय कम मिला और जितना समय मिला उन्होंने उसका पूरा सदुपयोग किया। उन्होंने एकदम स्पष्ट कहा कि ये भर्ती सिर्फ और सिर्फ शिक्षा मित्र जो गलत तरीके से, जो आठ हज़ार अट्ठारह शिक्षा मित्र वो पास हैं अपने आप में, उनके अलावा जो फेलियर हैं, और इन्हीं में से एक नेता है जो साठ पैंसठ पर पास होते हैं, काउंसलिंग कराते हैं अपनी और चालीस पैंतालीस पर चंदा मांगकर लोगों को गुमराह करते हैं। और मैंने ये बात कई बार बोली है कि जब आपको वर्गवार बांटा जा रहा है तो उसी वर्ग के आपके नेता लोग आपका शोषण करते हैं और आप खुद बखुद आप शोषण करवाते हैं। तो एकदम स्पष्ट इन्होंने बोला है कि ये भर्ती सिर्फ और सिर्फ फेलियर शिक्षा मित्र और कट ऑफ पर फेल लोग ही फंसाना चाहते हैं, जिसके विरुद्ध में उन्होंने एकदम स्पष्ट जजमेंट बताया है कि मदन लाल बनाम जम्मू कश्मीर राज्य में उन्नीस सौ पंचानवे सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है कि जो अभ्यर्थी किसी भी परीक्षा में अनुत्तीर्ण हो जाते हैं वो भर्ती प्रक्रिया पर सवाल नहीं उठा सकते हैं। एकदम स्पष्ट तरीके से उन्होंने बात रखी है अपनी, जो कहीं ना कहीं मजबूत बताता है कि कई जजमेंट ऐसे हैं, कोर्ट के पास ऐसे कई जजमेंट हैं जिसको आपको समझना चाहिए और उन सारे जजमेंट को आप रीड अप करके ये बहुत बेनिफिशियल है, क्योंकि भर्ती आप किसी भी तरीके से नहीं फंसा सकते। जो भी चीज़ें होंगी वो सरकार के पक्ष में होंगी ही होंगी, लेकिन मजबूती पैरवी और मजबूत पक्ष रखने की आवश्यकता है। और जैसे ये बात सुप्रीम कोर्ट का ये उत्तर कुंजी पर सख्त टिप्पणी हुई, उसके बाद बेसिक शिक्षा विभाग के चौदह अधिकारी बर्खास्त किए जाएंगे। आठ अधिकारियों को नोटिस भेजकर चेतावनी दी गई थी और इन अधिकारियों के खिलाफ लंबित मामलों के समीक्षा की समीक्षा के बाद निर्देश दिए गए और विभागीय विभागीय अधिकारियों को सभी लंबित केस निपटाने के भी आदेश दिए गए। ये सबसे महत्वपूर्ण बात है।
क्योंकि जो मीडिया में कल आर नाइन में आपके अमिताभ जी ने भी एकदम स्पष्ट तरीके से बोला कि जब ये लंबी मामले रहते हैं, राधाकांत ओझा जी ने बोला, जो आपके इलाहाबाद हाई कोर्ट के सीनियर जज आपके एडवोकेट हैं, उन्होंने एकदम स्पष्ट बोला कि जब कोई भी भर्ती प्रक्रिया एकदम स्पष्ट तरीके से आती तो जितने भी केसेस करने एक साथ आप कर लीजिए। भर्ती क्या करते हैं कि वो रुके रहते हैं कि ये केस निस्तारित हो तो हम एक और रामबाण रखें, फिर एक और केस दाखिल करेंगे। तो वो स्वयं नहीं चाहते हैं, फेलियर जितने लोग होते हैं वो खुद नहीं चाहते हैं कि भर्ती प्रक्रिया पूर्ण हो, क्योंकि अगर पूर्ण हो जाती है तो फिर वो तो फेल और रद्दी गैंग के अंतर्गत आते हैं, उनका तो कुछ होने वाला नहीं है। और इसी तरीके से IA का अगर मैं बात करूँ कि साठ पैंसठ पर उत्तीर्ण आठ हज़ार अट्ठारह शिक्षा मित्र की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में IA और डायरेक्शन अपील दाखिल कर दी गई है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, कल से हर जगह वायरल हो रही है और आप भी सोशल मीडिया पर इसको देख चुके होंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात है स्पेशल लीव पिटीशन, आप बस इसको देख लीजिए, छाछठ सत्तासी ऑफ दो हज़ार बीस ये रिस्पॉन्ड करेंगे। और महत्वपूर्ण बात भी है कि होना भी चाहिए, जो लोग पास हैं वो उनको एकजुट होना पड़ेगा, क्योंकि उनके पास होने का फिर कोई औचित्य बचा ही नहीं। जो ये आठ हज़ार अट्ठारह हैं प्लस ये सड़सठ आठ सड़सठ में ही ये लोग इसी में स्पष्ट हैं। तो पूरी तरीके से अगर मैं सड़सठ आठ सड़सठ की वैलिड लोगों की बात करूं, कुछ लोग यहाँ पर मुझे बताएंगे कि इसमें फेलियर लोग भी हैं, तो मैं फेलियर की कभी बात ही नहीं करता, या कह सकते हैं फेलियर नहीं, जो लोग फर्जी फंसाने वाले हैं या जो नकल करने वाले लोग हैं, है ना, भ्रष्टाचारी लोग हैं, तो उनकी मैं बात नहीं कर रहा। उसके लिए तो एस टी एफ जाँच कर रही है, उनका निकाल बाहर करेगी, काउंसलिंग में ऐसे लोग भी रोके जा सकते हैं। लेकिन अब सबसे इंपॉर्टेंट बात ये देखिए कि इन सड़सठ आठ सड़सठ चयनित लोगों का काउंसलिंग कराया जा रहा था किस और रोका किसकी वजह से, उत्तर कुंजी मैटर ने स्टे लगाया, सिंगल बेंच ने, सिंगल बेंच के जजों को गुमराह किया गया था तो उन्होंने लगाया। अब सुप्रीम कोर्ट तक ने इनके मामले को खारिज कर दिया। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जब सुप्रीम कोर्ट तक कुछ नहीं हो रहा है, भर्ती प्रक्रिया पर रोक किसी प्रकार का नहीं था, लेकिन अब मॉडिफिकेशन अपील दाखिल की गई जा चुकी है और सरकार भी अपने जो सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस पदों का जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है रिजर्व करने का, उस पर भी अपनी मॉडिफिकेशन अपील दाखिल की है। तो सबसे इंपॉर्टेंट है, अब वो क्लियरिफाई होगा तो ही कुछ क्रियाकलाप हो पाएगा। लेकिन एक अच्छी बात ये इंपॉर्टेंट सोचिए कि जो तीन तारीख को अभ्यर्थी काउंसलिंग करा रहे थे इतने दूर सदूर प्रदेशों ज़िलों में जाकर अपने ज़िले से, उन पर अब यहाँ पर तो जो उत्तर कुंजी मैटर है उसका तो कोई औचित्य ही नहीं बचा, उसका तो कोई ग्राउंड ही नहीं बचा, सुप्रीम कोर्ट ने दरकिनार कर दिया एक तरफ से। लेकिन इसमें अहित हो रहा है जो चयनित सड़सठ आठ सड़सठ वैलिड अभ्यर्थी हैं, इसमें शिक्षा मित्र बंधु भी हैं, बीएड के अभ्यर्थी भी हैं, बीटीसी के अभ्यर्थी। मैं सड़सठ आठ सड़सठ की बात करूंगा, मैं वर्गवार किसी की बात नहीं करूंगा। और इसी वजह से आठ हज़ार अट्ठारह जो शिक्षा मित्र हैं उन्होंने अपना अहित देखा, क्योंकि एक व्यक्ति जो खुद आठ हज़ार अट्ठारह में चयनित होते हुए भी चालीस पैंतालीस वालों को गुमराह करते हुए भी उनके जो दस हज़ार रुपये उन्होंने उनको जो मिल रहे हैं उसमें से भी वो पैसे ले रहा है चंदा चोरी के नाम पर। अपने आलीशान ज़िंदगी से चलना है, आलीशान रुतबा दिखाना है, लेकिन मूर्ख कौन बन रहा है? मूर्ख बन रहे हैं इन आठ हज़ार अट्ठारह के अलावा। और ये आठ हज़ार अट्ठारह भी मूर्ख बन रहे हैं क्योंकि उन्होंने पास कर लिया है, फिर भी नियुक्ति की संभावना अभी भी नहीं बनी हुई है। और कहीं ना कहीं ये आठ हज़ार जो अट्ठारह हैं, ये भी अब अपने जीवन काल के या सर्विस के जो कुछ साल बचे हुए हैं उसमें से ये दो साल इनके ख़त्म हो चुके हैं। और ये उम्र के ऐसे पड़ाव पे होंगे, चालीस साल, पैंतालीस साल, अड़तालीस साल, पचास साल भी होंगे, तो ये दो साल इनके ख़त्म होते जा रहे हैं। अब सोचिए इनके सर्विस के कितने साल, दस साल, बारह साल, पंद्रह साल ही सर्विस के बचे हैं और वो भी एक एक दिन करके कम होते जा रहे हैं। इन्होंने इतना बड़ा निर्णय लिया है तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सोच समझ के लिया है। तो जो सड़सठ आठ सड़सठ में एकजुटता नहीं है, अब उनको एकजुट होना पड़ेगा अपनी बातों के लिए, सबसे इम्पॉर्टेंट बात है। और लीगल टीम ने संयुक्त रूप से अपना खाता भी जारी कर दिया है, तो आप सभी पूर्ण तरीके से सेटिस्फाइड जिसके साथ हों, आप पूरी तरीके से सहयोग करिए, क्योंकि जितना मजबूत पक्ष रखा जाएगा, जितनी जल्दी हो सकेगी भर्ती उतनी जल्दी निस्तारित हो जाएगी। वरन नहीं तो इतने मैटर एक साथ इतने टैग्ड हैं, चौदह जुलाई को छः तारीख से ही सुनवाई प्रारंभ हो जाएगी कई मैटर्स की, छः तारीख है, सात तारीख है, आठ तारीख है, और सुमोन आगे बढ़ती जाएगी। तो कहीं ना कहीं भर्ती थोड़े से और भी इस टाइम तक महीने दो महीने भी और एक्सीड कर सकती है, जिसमें आपके सर्विस के एक दो महीने और भी ख़त्म हो जाएंगे। सीधी और स्पष्ट बात है। और कल की सुनवाई में नूतन ठाकुर मैम ने एकदम स्पष्ट अपने तरफ से ट्वीट किया था कि उनहत्तर शिक्षक भर्ती केस में आज सरकारी अधिवक्ता ने कहा कि मामले में सरकार व पीएनपी की ओर से स्वयं महाधिवक्ता बहस करेंगे, जो आज उपलब्ध नहीं है। मैंने सरकार द्वारा भर्ती में दिखाई जा रही अनुचित तेजी पर आपत्ति की, जिस पर सरकारी अधिवक्ता ने मौखिक कहा कि इतनी जल्दी कुछ नहीं होगा। जस्टिस आलोक माथुर ने की बेंच ने सात जुलाई को सुनवाई की तिथि निर्णित की है। तो नूतन जी, आपको ये समझना चाहिए कि इतनी जल्दी काम नहीं होगा, बिल्कुल उन्होंने सही बोला है। अगर सरकार को इतनी जल्दी होता तो आपका कोई औचित्य ही नहीं बनता इस भर्ती में। ये दो साल पूर्व ही पंद्रह फरवरी सन 2019 को ये भर्ती प्रक्रिया पूर्ण हो गई तो और आपका यहाँ पर नामो निशान नहीं रहता है ना। तो इतनी जल्दी बाजी जो बोला गया अधिवक्ता के द्वारा, सीएससी पैनल द्वारा, वो बिल्कुल स्पष्ट बात बोली गई है, क्योंकि इतना लेट लतीफ़ हुआ ही है तभी तो भर्ती के भर्ती दो साल से मानसिक प्रताड़ित हो रहे हैं। बहरहाल इसके अलावा कई महत्वपूर्ण अपडेट है न्यूज़पेपर से, हम उसको अगली वीडियो में कवर करेंगे। बने रहिए, धन्यवाद।